नमस्कार, स्वागत है आपका College Review Unfiltered के एक नए एपिसोड में। हम हैं आज बालाजी यूनिवर्सिटी पुणे में। जब आप पुणे में एम बी एम आपके कॉलेज शॉर्टलिस्ट करना स्टार्ट करते हो या मैनेजमेंट के कॉलेज शॉर्टलिस्ट करना स्टार्ट करते हो, तो एक नाम बहुत सारे नामों के साथ जो आता है वो है बालाजी यूनिवर्सिटी का। तो बालाजी यूनिवर्सिटी ये कुछ स्टूडेंट्स हमारे साथ हैं, एक एक करके हम बात करेंगे और समझेंगे कि क्या ये यूनिवर्सिटी आपके लिए सही है या नहीं। क्या नाम है आपका?
Alok Kumar, MBA Finance, first year.
क्या पढ़ाई कर रहे हो आप? और कौन से ईयर में हो? First year में हो। आपका नाम?
Shivam Kol, MBA finance, First year.
okay, आप क्या पढ़ाई कर रहे हो? और कौन सा ईयर है आपका? First year. आपका नाम?
Harshit Narwani, MBA Finance, first year.
First year में है। देखिए, जब हम किसी कॉलेज का रिव्यू करते हैं तो हमारे काफ़ी स्ट्रिक्ट पैरामीटर्स हैं, ठीक है। हम रैंडमली किसी कॉलेज को ना तो केवल क्रिटिसाइज करने के लिए क्रिटिसाइज नहीं करते हैं, ना ही किसी कॉलेज की तारीफ करने के लिए तारीफ करते हैं। तो हमने कुछ पैरामीटर्स डेवलप किए हुए हैं, उस पर हम कॉलेजेस का रिव्यू करते हैं। तो पहला पैरामीटर मेरा ये है, और वो इंडस्ट्री का कंसर्न है बेसिकली। जब आप बहुत सारे रिपोर्ट्स आप भी देखते होगे, रिपोर्ट्स बहुत सारे ये आते हैं कि जो एम बी ए या पी जी डी एम के स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर एम्प्लॉयबिलिटी की स्किल्स ही नहीं है, एम्प्लॉयमेंट दिया जा सके ऐसी स्किल्स है ही नहीं। और इसके पीछे जो तर्क देते हैं कॉर्पोरेट वाले, उनका ये कहना है कि जो करिकुलम पढ़ाया जाता है या जो सिलेबस पढ़ाया जाता है यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस में, वो आउटडेट हो चुके हैं। मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि जो इंडस्ट्री डिमांड कर रही है और जो आपके सिलेबस का पार्ट है, अगर उसमें मिसमैच है, जो कि है ही क्लियरली, तो उस गैप को ब्रिज करने के लिए बालाजी यूनिवर्सिटी क्या कर रहा है?
जो कॉर्पोरेट चाहती है मतलब developer in Excel, complete Excel होना चाहिए।
hmm, हम्म, हम्म,
एक्सेल क्लासेस होती है हमारी, मतलब एडवांस एक्सेल अभी जो फर्स्ट ईयर में तो अभी बेसिस सिखा रहे हैं, उसके बाद इंटर्नशिप्स लगेंगी, जो फिर हम जो सीखेंगे वहाँ पर, फिर हमें जो नॉलेज आएगा वहाँ से, हमें जो चाहिए कमी है वो बोलते हैं यहाँ पर, फिर वो मैम सिखाती है हमें एडवांस एक्सेल, वो एडवांस एक्सेल।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर आपका आ गया हमारा कम्युनिकेशन स्किल्स। हमारा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है बिजनेस कम्युनिकेशन का, उसमें हमें बताते हैं कि कैसे अपनी प्रोफाइल बनानी है, कैसे एक मैनेजर से बात, कैसे बात करनी है, कॉर्पोरेट लेक्चर्स होंगे, कैसे उनसे बात करनी है, वो सब कुछ दिखाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
और फिर बेसिक्स तो हमारे वही हो गया, आपका कॉर्पोरेट फाइनेंस हो गया, आपका अकाउंट्स हो गया, स्टॉक मार्केट का हो गया, जैसे हमारा इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का सब्जेक्ट होता है, उसमें आपको पूरा ऑप्शंस, ट्रेडिंग, स्टॉक मार्केट के बारे में बताते हैं, वही सब कुछ चल रहा है अभी से।
हम्म। क्या ऐसा कोई डिस्कशन अभी तक आप लोगों से, आप लोगों से हुआ है फैकल्टीज़ के द्वारा कि देखो जो हमारा सिलेबस है, चूँकि सिलेबस डिज़ाइन करना ऑटोनॉमस यूनिवर्सिटीज़ तो कर सकती हैं, उसमें चेंजेस, बाकी यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस को यूजीसी का जो सिलेबस है उसको ही फॉलो करना होता है, राइट? तो क्या कभी, जब से आप लोग यहाँ पढ़ाई कर रहे हो, क्या कभी एक बार भी ऐसा कोई डिस्कशन हुआ है आपकी फैकल्टीज़ के बीच में और आपके बीच में कि जो सिलेबस है और जो मार्केट की डिमांड है उसमें मिसमैच है? पहले तो उन्होंने ये हाईलाइट किया हो कि ये मिसमैच है और इस मैच को फुलफिल करने के लिए, उस गैप को फुलफिल करने के लिए हम ये इनिशिएटिव ले।
होता है क्लासेस में, वैसे टीचर्स आते हैं, पूछते हैं कि मतलब जैसे कॉर्पोरेट लेक्चर्स में होता है कभी कि मतलब इंडस्ट्री को टेक्नोलॉजी फाइनेंस के साथ, जैसे पहले पहले होता है टैली बिजी में करते थे, अब पाइथन एडवांस में होना चाहिए, मतलब एआई यूज़ करना आना चाहिए बच्चे को, तो वो सब सिखाते हैं।
ओके। हम्म, हम्म, ओके बस मैं यही समझना चाहूँ ठीक है। अब दूसरा पैरामीटर होता है हमारा इवेलुएट करने का किसी करने का किसी कॉलेज को वो होता है फैकल्टीज ठीक है। अब देखो अपने करिकुलम को अगर अपग्रेड कर भी दिया तो अब दूसरा जो फैक्टर होता है कि फैकल्टीज आपकी कैसी है। तो जब मैं पूछता हूँ कि फैकल्टीज कैसी हैं तो फैकल्टीज कैसी है का मतलब ये होता है कि इसमें दो क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन ये कि क्या जो फैकल्टीज आपके यहाँ पे हैं क्या उनके पास केवल और केवल टीचिंग का ही एक्सपीरियंस है या कुछ ऐसी फैकल्टीज भी है जिन्होंने कॉर्पोरेट में भी काम किया कुछ ऐसी फैकल्टीज का नाम बताइए आप जिनके पास कॉर्पोरेट का एक्सपीरियंस हो।
जैसे कि हमारे startup financial strategy for startup के एक सर है डॉक्टर नीरज।
है।
वो एक मेंबर है एजुटेक कंपनी के जो कंपनी आज स्टार्टअप में बहुत अच्छा काम कर रही है तो हमको स्टार्टअप का उनका जो पर्सनल नॉलेज है वो हमसे हमको सिखा सकते हैं।
ओके आप कुछ ऐड करोगे? कुछ फैकल्टीज जो एक्चुअल में कॉर्पोरेट में काम करके आई हो।
जैसे हमारी मैम है I F R S की निधि निधि मैम वो कब वो भी काम कर चुकी है बैंक्स में तो उनका नॉलेज भी बहुत मिलता है ऐसे ऑप्शन फ्यूचर स्टॉक मार्केट के बारे में तो वो बहुत हेल्पफुल होता है।
ओके ओके और इनके अलावा दो
हमारी एक मैम है ऑपरेशन मैनेजमेंट की अरोरा मैम है वो फॉरेन में भी जॉब करके आई हैं और इंडिया में भी बहुत उनका 23 और 24 ईयर का एक्सपीरियंस है ऑपरेशंस का। तो वो हमें बताती है कि ऑपरेशंस में क्या एग्जैक्टली क्या होता है कि कैसे सप्लाई चेन वर्क करता है कैसे टेक्नोलॉजी उसमें यूज़ करता है ये अपना वो हमें एक्सपीरियंस
टोटल कितनी परसेंट फैकल्टीज ऐसी होंगी जिन्होंने कॉर्पोरेट में भी काम किया है और उनके पास टीचिंग का भी experience
almost hundred percent.
Hundred percent faculties मतलब हंड्रेड परसेंट फैकल्टीज ऐसी हैं आप कह रहे हो कि जिन्होंने कॉर्पोरेट में काम किया और वो पढ़ा भी रहे हैं। तो बहुत बड़ा डेटा है ये।
हमारे एक बिजनेस कम्युनिकेशन के सर हैं जो ट्वेंटी थ्री ईयर तक एक कंपनी में काम किया वो महिंद्रा में महिंद्रा एंड महिंद्रा।
ओके।
और वो अब हम वो हैं एक्चुअली उन्होंने एमबीए किया है बेंगलोर आईआईएम के फ़र्स्ट बैच के सर थे।
हाँ।
और उन्होंने यही मुंबई नवी मुंबई में महिंद्रा एंड महिंद्रा में उन्होंने ट्वेंटी थ्री ईयर तक काम किया है।
हाँ
अब वो हमारे विजिटिंग फैकल्टी हैं तो बिज़नेस कम्युनिकेशन सिखा रहे हैं।
अच्छा। अच्छा मतलब आप कह रहे हो कि हंड्रेड परसेंट फैकल्टीज जो भी है वो कॉर्पोरेट में काम करके आई हुई हैं। ओके ठीक है। इसके बाद अब आते हैं इंटर्नशिप्स पे। तो इंटर्नशिप्स की क्या अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराता है आपका कॉलेज?
जैसे कि हम फ़र्स्ट ईयर में हमारी इंटर्नशिप स्टार्ट हो गई अप्रैल या मई से तो मतलब thirty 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 five percent students का अभी इंटर्नशिप हो चुका मतलब फाइनल हो चुका है। और अभी दिवाली एंड तक या तो फिर दिसंबर का फ़र्स्ट वीक तक से एट्टी से नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट्स का फाइनल हो जाएगा इंटर्नशिप।
और इंटर्नशिप्स का मैकेनिज्म क्या बनाया है यहाँ पे? कैसे पता चलता है आपको कि ये इंटर्नशिप्स की अपॉर्चुनिटीज़ आई हुई हैं?
मतलब सीपीएस टीम बनी है हमारे कॉलेज में हर कॉलेज में सीपीएस टीम होती है।
ठीक है।
एक ग्रुप होता है जैसे फाइनेंस की कंपनीज़ आती है मार्केटिंग कंपनीज़ आती है वो आपको प्रोवाइड करती है। फिर आपको उनका फॉर्म भरना होता है और आपकी फिर इंटरव्यू होता है जीडी होता है फिर वो आपकी कंपनी सीपीएस प्रोवाइड करती है आपको।
अभी तक आपने कोई इंटर्नशिप किया?
अभी तक मैंने यूजी में जब कोविड चल रहा था तो मैंने ऑनलाइन इंटर्नशिप किया था।
मतलब यहाँ पढ़ाई करने के बाद?
अभी मैं अप्लाई कर रहा हूँ इंटर्नशिप के लिए। अभी मैंने दो तीन इंटरव्यू दिया हूँ और आज भी हमारा इंटरव्यू था जो अभी नेक्स्ट राउंड में होने वाला है।
अच्छा। हाँ ओके। कितना टाइम हो गया आपको यहाँ पे पढ़ते हुए?
थ्री मंथ
तीन महीने हुआ आपको और यहाँ पे अभी इंटर्नशिप की अपॉर्चुनिटीज़ आनी स्टार्ट हो गए हैं।
किस तरीके की ग्रूमिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराता है आपका कॉलेज इंटर्नशिप के लिए या रिज्यूम बिल्डिंग के लिए या सॉफ्ट स्किल्स को लेके किस तरीके की अपॉर्चुनिटीज़ देता है?
जैसे कि मैंने पहले भी बताया Saturday every Saturday is a मतलब को करिकुलर एक्टिविटीज़ इतनी प्रोवाइड करते हैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज मिलता है। सिर्फ़ बुकिश नॉलेज पे हम मतलब डिपेंड नहीं जैसे कि जीडी का प्रैक्टिस होगा mock GD mock interview presentation skills stage fear को बहुत लोगों का स्टेज फियर होता है तो स्टेज फियर कैसे हटाना है?
सॉफ्ट स्किल्स में क्या क्या करता है?
सिर्फ़ बुकिश नॉलेज से स्टेज फियर नहीं हटता है तो प्रैक्टिकल कैसे स्टेज फियर हटाना है? पाँच छः बार आपको प्रैक्टिस करनी है।
अच्छा प्लेसमेंट्स पे आते हैं। बहुत सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी स्टूडेंट के लिए जब वो किसी कॉलेज को कंसिडर कर रहा होता है है ना? तो प्लेसमेंट्स का क्या डेटा है? पहले तो ये बताओ मुझे प्लेसमेंट्स का सपोर्ट किस तरीके का है आपके कॉलेज के एंड से?
प्लेसमेंट्स तो लगभग ज़्यादा सीनियर्स बता पाएँगे। जहाँ तक मैंने देखा है कि मतलब अभी तक तो सारे जहाँ तक मैं कितने सीनियर जाता हूँ उनकी सबकी लग मतलब प्लेसमेंट लग चुकी है। इन्फोसिस में लग चुकी है
बड़े नाम बताओ जो यहाँ पे अच्छा।
डिलॉइट पी पी डब्ल्यू सी लग चुकी है।
ओके मीडियम प्लेसमेंट क्या होगा यहाँ पे?
Seven to eight
seven to eight और इन्वेस्टमेंट क्या जाता है आप लोगों का? कितनी फ़ी है टोटल साढ़े ग्यारह लाख रुपए मतलब करीब करीब।
इलेवन पॉइंट
तो ये जस्टिफाई कर रहा है ग्यारह लाख रुपए इन्वेस्ट करके और मीडियम प्लेसमेंट छः से सात लाख रुपए।
ये एक्चुअली स्टूडेंट पे डिपेंड करता है कि वो कितना ग्रैप्स करेगा। हमारे कॉलेज से वेदांता ट्वेंटी थ्री लाख पे भी उठाई है और हमारे कॉलेज से सेवन पॉइंट फाइव लाख पे डिलॉइट ये सब भी ले जा रही है।
और ओके
तो ये स्टूडेंट पे डिपेंड करता है कि वो कितना अपने आप को यहाँ पे दो साल में अपने को एस्टेब्लिश करते हैं और क्या नॉलेज लेते हैं ताकि वो कॉर्पोरेट जो ज़्यादा कॉर्पोरेट वर्ल्ड को सूट करेगा वो प्लेसमेंट उठाएगा। और हमारे कॉलेज का अभी हमारे तीन मंथ भी नहीं हुआ हमारे सीनियर्स का ऑलमोस्ट फाइनेंस का एट्टी परसेंट स्टूडेंट प्लेस्ड हो गए हैं।
ओके तो प्लेसमेंट की सपोर्ट किस तरीके से प्रोवाइड कराता है? कुछ बताया गया आप लोगों को ओरिएंटेशन में?
हाँ हम हमारे जितने भी फैकल्टी मेंबर हैं वो सब कॉर्पोरेट से एक्सपीरियंस लेके आए हैं और जो हमारे सीनियर्स हैं वो बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट पे हैं। तो हमारे सीनियर्स इंटर्नशिप के लिए भी आते हैं और बहुत वो प्लेसमेंट के लिए भी आते हैं। अभी एक एलॉन करके बैंगलोर की कंपनी थी उन्होंने तीन पीपीओ यहाँ पे आके हम लोग को दिया था।
ओके ठीक है एलमनाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं प्लेसमेंट्स में राइट तो एलमनाइज को किस तरीके से इन्वॉल्व किया जाता है पूरे प्रोसेस में? उनके पास क्या मोटिवेशन है कि वो आपके पढ़ने के बाद भी यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे इंटरेक्शन करते रहे? तो किस तरीके का सपोर्ट है एलमनाइज की तरफ़?
जैसे कि एस बी यू पी का ten K plus alumni base है और उसमें से बहुत एलुमनाई ने बहुत हाई पोस्ट तक गए और उन्होंने बहुत कंपनीज़ में अच्छा काम किया है तो कंपनी ने वो देख के कि ये स्टूडेंट अच्छा वर्क कर रहे उसकी वजह से कंपनी वापस कॉलेज में आई और, और बहुत अच्छा पीपीओ देखी गई और स्टूडेंट को पीपीओ देखे।
हाँ। और एलमनाइज से कनेक्ट बनाने के लिए क्या कॉलेजेस क्या करता है आपका कॉलेज
हमारे यहाँ पर से एक वो होता है ऑडिटोरियम में एलुमनस आते हैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं उनको मतलब क्या क्या डिफिकल्टी
कितना फ्रीक्वेंट होता है ये?
मतलब अभी तो पेपर है वैसे कम चल रहा है पर वैसे पिछले महीने या उससे नेक्स्ट पिछले महीने मतलब हर हफ़्ते हर दिन एक एक एलुमनाई तो आता आता है।
रोज एक दिन मतलब
हाँ हर हमारा मैं आपको दिखा सकता हूँ।
हम्म।
कोई भी इवेंट होता है तो उसमें एलुमनाई हमारे आते हैं।
और क्या रोज भी आते हैं जैसे ये क्लेम कर रहे हैं?
पहले पिछले महीने हमारा मतलब रोज़ ही कोई ना कोई आते हैं।
हमारे फ़र्स्ट मंथ में बी प्रोग्राम था जिसमें हमारा वन मंथ ऑडी था ऑडिटोरियम में हम जाते थे तो उसमें हमारे फैकल्टी मतलब जो भी एलुमनाई थे वो आते थे और हमसे इंटरेक्ट करते थे और वो शेयर करते थे कि किस तरीके का तुम्हें क्या करना है नहीं करना है do and don't बताते थे वो हमें।
हम्म। ठीक है और दूसरा मेरा सवाल ये होगा आज देख रहे होगे आप कि अब माइंडसेट जो है लोगों का वो थोड़ा चेंज हो रहा है और गवर्नमेंट भी ये चाह रही है कि आप जॉब सीकर वाली मेंटालिटी से निकल के जॉब क्रिएटर वाली मेंटालिटी में जाओ आप ठीक है। उसमें स्टार्टअप्स का बहुत बड़ा रोल है है ना? स्टार्टअप को लेके बेसिकली किस तरीके का माहौल है यहाँ पे? क्या कोई इंक्यूबेशन सेंटर है यहाँ पे? क्या फंडिंग की कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है यहाँ पे? बताइए आप क्या है स्टार्टअप
स्टार्टअप का यहाँ पर ऐसे कोलैबोरेशन अभी हुई है कॉलेज के बाद में। यहाँ पर इनका एक क्लब है सूजन नाम से। वहाँ पर स्टार्टअप्स आपके पास आइडियाज़ होंगे आप वहाँ पर जाओ आपको मेंटर करते हैं वहाँ पर बताते हैं कि आपको कैसे आप रेस कर सकते हैं फंड्स।
कोई ऐसा स्टार्टअप है जो आपके यहाँ से स्टार्ट हुई जो ज़ीरो से वन तक स्केल किया हो जिसने अभी? कोई नाम बताना चाहो तो आप।
एक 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 सर ने बताया है कि एक कॉफ़ी करके कोई है जो एक्चुअली मुझे प्रॉपर याद नहीं है नाम लेकिन वो बहुत अच्छा है उसका आउटलेट बहुत सारा है और वो अभी सर उसको गाइड कर रहे हैं और उसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाने का कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा ठीक है। एडमिशन का क्या प्रोसेस है यहाँ पे? किस तरीके से एडमिशन होता है?
इससे पहले वेबसाइट पर रजिस्टर करना पड़ता है और आपको अपने जो जैसे कैट सीमेट वैसे जो कम जेड उनके जो आप मार्क्स है वो आपको एंटर करना पड़ता है।
हैं। कितने मार्क्स मिनिमम चाहिए होते हैं? कितना परसेंटाइल मिनिमम चाहिए होगा? कोई आइडिया आपको?
एक्चुअली इधर ज़्यादा वेटेज परसेंटाइल को नहीं आपकी स्किल्स को दिए जाते हैं कि आपके क्या स्किल्स है कम्युनिकेशन स्किल्स क्या है। और यूनिवर्सिटी का खुद का एस बेस्ट नाम से एग्ज़ाम भी होता है वो भी दे सकते हो। अगर वो नहीं देना चाहते तो आपने जो पहले कैट ये साल मतलब जो कैट देंगे सीमेट देंगे जेड देंगे आ, वो और वो आप वो उस वो स्कोर से भी आप एडमिशन ले सकते हो तो एस बी से भी ले सकते हो।
ओके।
और ज़्यादा वेटेज इधर इंटरव्यू और जीडी प्रोसेस पर दिया जाता है।
किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए थे आप लोगों से इंटरव्यू में?
इंटरव्यू में मेन आपसे आपके मतलब पर्सनल डेवलपमेंट स्किल्स पूछते हैं अपने अभी तक अपने अचीवमेंट्स में आप क्या क्या आपकी आप ऐसा क्या ला सकते हैं कॉलेज में जिस कॉलेज में इम्पैक्टफुल हो। अ, बस ये सब कुछ होता है मेन तो। और आपका पर्सनल पूछते हैं कि आपका मतलब नॉलेज कितना है वर्ल्ड के अराउंड आप अगर फाइनेंस कर रहे हो तो मतलब क्यों करना है आपको? आपका नॉलेज बेसिक नॉलेज होनी चाहिए उसकी।
ठीक है। कोई कंस्ट्रक्टिव फीडबैक देना हो आपको अपने कैंपस को तो क्या दोगे आप?
फीडबैक ये है कि हमारा कॉलेज अंडर रेटेड है बहुत लोग हमारे कॉलेज के बारे में नहीं जानते हैं और बाकी बहुत अच्छा
हम्म। और इसको थोड़ा सा मार्केटिंग प्रमोशन पे ध्यान देना।
हाँ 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 हमारे college actually mouth to mouth marketing करता है जो हमारे सीनियर्स हैं जितने भी स्टूडेंट आते हैं वो सीनियर्स के फीडबैक पे आते हैं। हमारे कॉलेज का थ्री डी है discipline dedication and determination तो हमारे तीनों चीज़ फॉलो करते हैं कॉलेज और बिल्कुल अच्छे से एक्चुअली हम हॉस्टल में रहते हैं तो हमें टू एक्स हो गया।
okay. खाना कैसा हॉस्टल का?
बहुत अच्छा खाना है कंपेयर टू आउटसाइडर।
आप कुछ कंस्ट्रक्टिव फीडबैक दोगे? जैसे कर पाए कैंपस आपका।
बस कॉलेज का थोड़ा टाइमिंग वो चेंज कर दे थोड़ी सी।
क्या टाइमिंग है अभी?
ऐसे अभी नाइन से फाइव थर्टी।
नौ से पाँच तीस। अभी भी आप लेट हो रहे हो आई थिंक बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके। मोस्ट ऑफ़ द थिंग्स जो भी आपके मन में डाउट्स होती है वो हमने कवर करने की कोशिश की। इसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट्स होते हैं feel free to reach us हम कोशिश करेंगे आपको एक न्यूट्रल गाइडेंस दे पाएँ ताकि एक इन्फॉर्म डिसीजन आप ले पाओ।